Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे All India Bar examination के बारे में, और लगातार इस टॉपिक पे हम लोग बात करते आए हैं कि All India Bar examination होता क्या है, परीक्षा कब ली जाती है, फॉर्म कैसे भरे जाते हैं, इसको पास करने के बाद से आपको करने क्या होते हैं, इस बारे में ऑलरेडी हम कई बार आपको बता चुके हैं और इस पर जो है कई वीडियोज़ भी हैं, आप लोग उसको देख सकते हैं। तो basically All India Bar examination आप सभी लोग जानते हैं जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं, और उनका पर्पज़ भी यही है कि जो barcouncilofindia से रिलेटेड जो वीडियोज़ होते हैं वो आप इस चैनल के माध्यम से देख सकें। तो इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं AIBE19 exam की। तो सबसे पहले AIBE18 की अगर हम बात करें तो जैसा कि आपको पता है कि AIBE18 का रिजल्ट आउट हो चुका है। उसके बाद से barcouncilofindia ने फर्दर एक नोटिफिकेशन निकाली थी कि जो लोग अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं वो लोग रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया है उनका रिजल्ट अभी पब्लिश नहीं हुआ है। ये कब पब्लिश होगा इसके बारे में भी अभी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन इस बारे में बीसीआई का ये कहना है कि जब भी रीचेकिंग की रिजल्ट पब्लिश की जाएगी तो फर्दर एक notification barcouncilofindia की तरफ से उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश किया जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए, जैसे ही रीचेकिंग की रिजल्ट जो है घोषित करना होगा उसके पहले एक नोटिफिकेशन बीसीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल होगी। तो जहाँ तक हम बात कर रहे थे AIBE19 की, All India Bar examination 19 का जो फॉर्म है ये पूरी संभावना है कि जुलाई के लास्ट वीक में पब्लिश हो जाएगी, ऑनलाइन हो जाएगी, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। जुलाई के लास्ट वीक में AIBE19 की फॉर्म जो है आने की संभावना है। और जहाँ तक पेपर की संभावना है अक्टूबर के लास्ट में आपका AIBE19 का जो है एग्ज़ाम हो सकता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप, आप लोग जो है अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए। और जैसा कि आप लोग जानते भी हैं कि एआईबी का पेपर होता कैसे है, आप सभी को पता है कि बेयर एक्ट्स अलाउ होता है। बेयर एक्ट्स जो है बिना शार्ट नोट्स वाले जो है अलाउ होते हैं। अभी तक फ़िलहाल शार्ट नोट्स वाला भी अलाउ चल रहा है। तो बेयर एक्ट्स आप ले आ सकते हैं, उनसे आप जो है प्रश्नों को ढूंढ करके जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको आप लोग जो है कर सकते हैं। तो अभी तक यही होता आ रहा है, अभी तक AIBE18 तक यही जो है प्रोसेस चल रहा था कि आप बेयर एक्ट ले जा सकते हैं, उनमें से प्रश्नों को देख करके आप जो है आंसर दे सकते हैं। तो अब आगे क्या हो सकता है, बेयर एक्ट्स अलाउ होंगे कि नहीं होंगे, ये आगे की बात होगी। लेकिन अभी तक यही है कि आप बेयर एक्ट ले जाएंगे, हर एक टॉपिक की बेयर एक्ट आपके पास होनी चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि किस तरीके से हम जो है बेयर एक्ट से उन प्रश्नों को ढूंढेंगे जो आपसे पूछा गया है। तो इस बारे में भी हम लोग आगे बात करते रहेंगे। इसके अलावा इस पर मैं कई वीडियो भी बना चुका हूँ कि किस तरीके से आपको प्रश्नों को बेयर एक्ट से ढूंढना है, किस तरीके से सॉल्व करना है। तो इसमें ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
तो आप लोग इंतज़ार करिए और जहाँ तक मैंने आपको बता दिया पूरी संभावना है जुलाई के लास्ट वीक में AIBE19 का फॉर्म जो है अवेलेबल होगा, आप लोग उसको फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। उसके बाद से अक्टूबर के लास्ट में आपके पेपर भी हो सकते हैं। तो ये संभावनाएँ हैं जहाँ तक है, और हो सकता है इसी डेट, इसी शेड्यूल में आपकी जो है, जो आपको जो AIBE19 का पेपर है वो हो जाए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आप लोग अपनी प्रिपरेशन करिए। इसके अलावा आपको barcouncilofindia से संबंधित जो AIBE exam organised कराती है, कोई या जानकारी आपको चाहिए तो उसको उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता है AIBE18 के रिजल्ट के बाद से सभी लोगों को declarationform भरना होता है। declarationform कैसे भरते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाते हैं, कितना फ़ीस पेड करते हैं और declarationform सबमिट कहाँ होता है, उसके बाद से आपको COP कितने दिनों में मिलती है, इस पे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोज़ पड़े हुए हैं मेरे, आप उसको आप लोग देख सकते हैं। तो जो भी जानकारी आपको चाहिए एडवोकेट से संबंधित, चाहे वो रजिस्ट्रेशन के बारे में हो कि एडवोकेट के रूप में रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं, फॉर्म को कैसे फिल करते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाते हैं, कितनी फ़ीस लगती है, इस पे भी ऑलरेडी मैं कई वीडियो बना चुका हूँ, उसको भी आप लोग देख सकते हैं। तो जो भी समस्याएँ एडवोकेट से रिलेटेड आपके हैं उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और साथ ही साथ आपको अगर barcouncilofindia से संबंधित जो AIBE exam organise कराती है, कोई प्रश्न पूछना है उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो AIBE19 की मैं जो संभावित तिथि है, संभावित जो डेट है उसको बता दिया हूँ, उसी को ध्यान में रखते हुए आप सभी लोग अपनी तैयारी जारी रखिए, उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। कोई बहुत मुश्किल एग्ज़ाम नहीं होता है, आप सबको इस बात से बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए कि बहुत ही टफ पेपर होता है। बहुत ही सिंपल पेपर होता है, आसान पेपर होता है। बस आपको उस जो बेयरेक्ट ले जाते हैं, बेयरेक्ट से बस, बस जो प्रश्न है उनको ढूंढने का तरीका आपको आना चाहिए। जब वो तरीका, वो ट्रिक आप सीख जाएंगे तो AIBE exam जो है आप आसानी से पास कर ले जाएंगे। उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे कि कैसे प्रश्नों को ढूंढना है, क्या ट्रिक है, किस मेथड से आप वो जो है प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, वो आगे हम लोग इस बारे में बात करते रहेंगे। तो बाकी अगर आपके कोई सवाल हैं, कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो पे लाइक करिए, वीडियो के साथ साथ चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए और साथ ही साथ आपके जो भी प्रश्न हैं, जो भी समस्याएं हैं उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।